jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में स्थानीय भाषा विवाद होगा शांत। जिला स्तरीय नौकरियों में क्षेत्रीय व स्थानीय भाषा के चयन की सरकार समीक्षा कराएगी। आबादी और नियमावली के अनुसार भाषाओं के चयन में हुई विसंगतियों को दूर किया जाएगा। संपूर्ण रूप से पूरे मामले को देखते हुए सरकार भाषाओं को हटाने या जोड़ने का काम करेगी। सोमवार को गोड्डा विधायक अमित कुमार मंडल के सवाल पर मंत्री आलमगीर आलम ने सदन में बताया कि सारे पहलुओं को समाहित करते हुए सरकार उसकी समीक्षा करेगी। जहां जहां विसंगति है उसे दूर भी किया जाएगा। भाजपा विधायक अमित मंडल ने सदन में मामला उठाते हुए कहा कि कुड़माली व कुरमाली भाषा को गोड्डा जिला में शामिल नहीं किया गया है। इससे तृतीय व चतुर्थ वर्ग की नौकरियों में कुर्मी महतो को वंचित होना पड़ेगा। 2011 की जनगणना के अनुसार वहां बत्तीस हजार से ज़्यादा महतो की आबादी थी। महाशिवरात्रि पर Jharkhand के शिवालयों में उमड़े श्रद्धालु। आज महाशिवरात्रि है। सुबह से ही शिवालयों में श्रद्धालुओं की भीड़ है। हर हर महादेव के जय घोष से शिवालय गुंजायमान है। Jharkhand के देवघर स्थित विश्व प्रसिद्ध बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर, dumka के बासुकीनाथ धाम, Ranchi के पहाड़ी मंदिर व चतरा के इटखोरी स्थित मां भद्रकाली मंदिर समेत अन्य शिवालयों में शिव भक्तों ने बड़ी संख्या में जलाभिषेक किया। सुबह से ही श्रद्धालु शिव मंदिरों में पहुंचने लगे हैं। कई श्रद्धालुओं ने भगवान शिव का जलाभिषेक भी किया, तो वहीं कुछ भक्तों ने रुद्राभिषेक कर सुख समृद्धि की कामना की। जमशेदपुर में बनेगा e waste recycling plant. Recycle B private limited Delhi ने ई वेस्ट रिसाइकलिंग प्लांट स्थापित करने के लिए सोमवार को C S I R N M L से टेक्नोलॉजी लेने का करार किया है। इसके तहत लिथियम आयन बैटरी से lithium, cobalt, manganese, nickel, copper, aluminium और ग्रेफाइट की रिसाइकलिंग तकनीकी का हस्तांतरण होना है। व्यापार प्रमुख डॉक्टर एस के पाल एवं डॉक्टर वीना कुमारी ने एमओयू करवाने में सहयोग किया। के आर I T की तरफ से डॉक्टर पारसनाथ मिश्रा ने एमओयू संबंधित कार्यों में ई वेस्ट रिसाइकलिंग के क्षेत्र में भारत में संभावनाओं पर विस्तार से जानकारी दी। रिसाइकिल बी प्राइवेट लिमिटेड के निदेशक मोहित गर्ग ने कहा कि व्यापार में प्रगति करते हुए वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जहां सीमित प्रकृति आवश्यक है, ई वेस्ट रिसाइकलिंग के महत्व को देखते हुए C S I R N M L Jamshedpur के साथ तकनीक हस्तांतरण का करार किया है।
बिस्कुट खाकर भूख मिटाने को मजबूर हैं Jharkhand के छात्र। जमशेदपुर के कई विद्यार्थी अब भी यूक्रेन में फंसे हुए हैं। जान माल के नुकसान की आशंका के बीच छात्र छात्राएं दाने दाने को मोहताज हो गए हैं। बच्चों की स्थिति जानने के बाद अभिभावक भी परेशान हैं। खारकीव में फंसे आयुषी के पिता सत्यजीत सिन्हा ने बताया कि उनकी बेटी पाँच दिनों से बंकर में है, बिस्कुट खाकर जान बचा रही है, वहां केवल पानी मिल रहा है। Jharkhand में ग्यारह सौ इकतालीस पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान Jharkhand के साथ साथ अब Jharkhand state AIDS control society में भी विभिन्न पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। सोसाइटी में अनुबंध पर होने वाली नियुक्ति के लिए 15 मार्च तक Jharkhand सरकार के रिक्रूटमेंट पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। जिन पदों पर नियुक्ति होगी उनमें विभिन्न विभागों में संयुक्त निदेशक, उप निदेशक, सहायक निदेशक आदि के कई पद शामिल हैं। इनके अलावा मानव संसाधन पदाधिकारी तथा जिले में एआरटीसी केंद्रों के लिए चिकित्सा पदाधिकारियों की नियुक्ति होगी। इनमें गुमला, पलामू, देवघर, dumka, पश्चिमी सिंहभूम तथा कोडरमा शामिल हैं। आज से महंगा हुआ गैस सिलेंडर। रूस यूक्रेन युद्ध के बीच आज यानी मंगलवार एक मार्च को एलपीजी सिलेंडर के नए रेट जारी हो गए हैं। राजधानी Ranchi में सिलेंडर के रेट में एक सौ आठ रुपये पचास पैसा की वृद्धि हुई है। हालांकि यह इजाफा कमर्शियल सिलेंडर में किया गया, लेकिन माना जा रहा है कि सात मार्च के बाद घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत भी बढ़ सकती है। मंगलवार एक मार्च 2022 को कमर्शियल सिलेंडर की कीमत में वृद्धि कर दी गई। राजधानी Ranchi में उन्नीस किलो वाला एलपीजी सिलेंडर एक मार्च से एक सौ आठ रुपया पचास पैसा की बढ़ोतरी के साथ इक्कीस सौ बयालीस रुपया पचास पैसा में मिलेगा। शिवरात्रि पर बोल बम के जयकारों से गूंज रहा पहाड़ी मंदिर। महाशिवरात्रि के अवसर पर Ranchi के पहाड़ी मंदिर में रात के दो बजे से श्रद्धालुओं की भीड़ जुटने लगी। भगवान शिव का सरकारी पूजा होने के बाद श्रद्धालुओं के लिए सुबह चार बजे से पट खोल दिया गया। यहाँ सुबह दस बजे हजारों की संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ है। यातायात को देखते हुए पहाड़ी मंदिर में आने वाले सभी रास्ते को पुलिस ने बैरिकेडिंग कर रखा है। पहाड़ी मंदिर के तमाम सभी मंदिरों में श्रद्धालुओं की भीड़ है। लोग खूब पूजा व दान कर रहे हैं। महिला पुलिसकर्मी से शादी का झांसा देकर यौन शोषण। Jharkhand की राजधानी Ranchi के एयरपोर्ट थाने में एक महिला पुलिसकर्मी ने खूंटी जिला बल में पोस्टेड सिपाही चंदन कुमार पर यौन शोषण की एफआईआर दर्ज कराई है। चंदन कुमार सोनाहातू थाना क्षेत्र के चैनपुर गांव का रहने वाला है। फिलहाल वह खूंटी जिला बल में पोस्टेड है। उसके खिलाफ शिकायत दर्ज कराने वाली महिला पुलिसकर्मी भी खूंटी स्थित एक अलग एजेंसी की बल में पोस्टेड है। पुलिस के अनुसार महिला पुलिसकर्मी की दोस्ती फेसबुक के जरिए हुई। इसके बाद आरोपित सिपाही ने शादी का झांसा देकर यौन शोषण किया। इस बीच उसने बीते छह फरवरी को किसी दूसरी लड़की से शादी कर ली है।
Ranchi में खुद से बिजली बिल जमा कर ले सकते हैं रसीद। झारखंड की राजधानी Ranchi में लोगों को अब बिजली बिल जमा करना आसान होगा। लोगों को राहत देने के लिए इंडिया इन्फिनिटी आईटी कंपनी के द्वारा बावन स्थानों पर नई एटीपी मशीन लगाई जा रही है। राजधानी में कंपनी को 15 मार्च तक पूरी मशीन लगाने का आदेश दिया गया है। कई जगहों पर मशीन लगाने का काम शुरू हो गया है। इस मशीन में लोग अब कैश के अलावा डीडी, चेक और कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। कार्ड से पेमेंट करने पर लोगों को काफ़ी राहत मिलेगी। पुरानी मशीन में लोग सिर्फ कैश जमा कर पाते थे, इस वजह से लोगों को परेशानियों का सामना भी करना पड़ता था। विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस विशेष। हर साल एक मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस खास दिन पर पूरे विश्व में नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। नागरिक सुरक्षा के महत्व और दुर्घटनाओं या आपदाओं की स्थिति से रोकथाम के लिए जागरूकता बढ़ाने और उसे रोकथाम पर ध्यान आकृष्ट करते हुए इस दिन को खास रूप से मनाया जाता है। साथ ही इस मौके पर आत्मसुरक्षा उपयोग के लिए जनता का ध्यान आकृष्ट कराना मुख्य उद्देश्य होता है। आपको बता दें कि इस दिन को 1990 में इंटरनेशनल सिविल डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन द्वारा विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस के रूप में शामिल किया गया था। तभी से एक मार्च को विश्व भर में नागरिक सुरक्षा के मद्देनजर इस दिन को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। डीवीसी से त्रिपक्षीय समझौता रद्द। झारखंड सरकार ने नीति आयोग के समक्ष एक बार डीवीसी के साथ हुए त्रिपक्षीय समझौता का मामला उठाया। आयोग के साथ बैठक के दौरान इस समझौता को रद्द करने की मांग की गई। सरकार ने झारखंड में स्थित विभिन्न केंद्रीय उपकरणों पर बिजली का करीब 1500 करोड़ बकाया की मांग भी की। जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री hemant सोरेन की अध्यक्षता में विधानसभा स्थित उनके कक्ष में हुई इस बैठक में राज्य सरकार की ओर से केंद्र के अधिकारियों को बताया गया कि कैबिनेट ने डीवीसी के साथ त्रिपक्षीय समझौता से बाहर निकलने का फैसला लिया। इसकी जानकारी केंद्र को दी जा चुकी है, लेकिन अब तक इस पर कोई पहल नहीं हुई। झारखंड में 18 नए संक्रमित मिले। झारखंड में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार कम हो रही है। इन दिनों संक्रमित मरीजों की संख्या 50 से भी कम आ रही है। मंगलवार सुबह पिछले 24 घंटे में कोरोना से इक्यासी लोग स्वस्थ भी हुए हैं। इसके विपरीत राज्य में कोरोना के सिर्फ 18 नए मरीज मिले। राज्य में कोरोना के सक्रिय मामला 418 हो गई है। बता दें 125 राजधानी Ranchi में है। इस जिले में अभी तक कुल एक लाख तेरह हजार दो सौ पैंसठ पॉजिटिव मरीज आए हैं। इसमें से एक लाख ग्यारह हजार पाँच सौ चौंतीस लोग स्वस्थ भी हो चुके। पिछले 24 घंटे में भी सबसे अधिक 12 मरीज Ranchi से मिले हैं। ट्रेनों में पहले की तरह मिलेगा जनरल टिकट। कोरोना संक्रमण की रफ्तार कम होने के बाद रेलवे बोर्ड ने ट्रेनों में जनरल टिकट की सुविधा पूर्व की तरह बहाल कर दी है। सोमवार को रेलवे बोर्ड के director passenger marketing Vipul Singhal ने इस बाबत सभी जोन को पत्र लिखा है।
इसमें कहा गया है कि सभी ट्रेनों के नंबर को पूर्व की तरह री स्टोर कर दिया गया है। अब लोगों को सीट आरक्षित करने की जरूरत नहीं है। कोरोना काल में बंद दिव्यांगों के लिए किराए में छूट फिर चालू कर दी गई है। कोरोना संक्रमण की रफ्तार थमते ही ट्रेनों में जनरल टिकट की सुविधा पहले की तरह बहाल कर दी गई। इस संदर्भ में रेलवे बोर्ड ने सभी जोन को पत्र लिखा है। झारखंड में फिलहाल पश्चिमी विक्षोभ नहीं है। एक हफ्ते बाद पश्चिमी विक्षोभ बनने की संभावना है। आज मंगलवार को आकाश में हल्के बादल छाए रह सकते हैं। हालांकि दिन में गर्म होने पर शाम में मौसम में बदलाव संभव है। तीन मार्च को अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि की संभावना है। मार्च के पहले सप्ताह से ठंड में कमी आ जाएगी। इसके साथ ही मौसम सुहाना हो जाएगा, जबकि मार्च के दूसरे सप्ताह से गर्मी दस्तक दे देगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.